यहां से तो मैं इसे यहां से ओपन कर लिता हूँ यह देखो कुछ इस तरह का यहां गृप बना हूँ यह है गूगल एक्सेंस का पिन मैंने अपने पिछले एक वीडियो में आपको इस पिन के बारे बताया था और मैंने आपको यह निवस दी थी कि मेरे इस चैनल के लिए एक्सेंस का यह पिन आ चुका है हलाकि उस वीडियो में मैंने इस एक्सेंस पिन को वेरिफाइ करके नहीं दिखाया था अभी ये जो AdSense का पिने से कहीं से भी मैंने उपन नहीं किया है ये जैसे का तैसा मुझे रिसीब हुआ था वैसा ही है अभी मुझे इस AdSense पिन को रिसीब करने में 14 दिन लग गया थे तो नशकार दोस्तों मैं है विशाल आप देख रहे हैं आपका अपना खुद का टिक्स्माट गाइड यूटूब चैनल यहां इस चैनल पर मैं आपको यूटूब से रिलेटे टिप्स, टिक्स, टुटोरियल्स, निउस और अपडेट्स देता रहता हूँ ताके फ्यूचर में इस तरह की कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो, तो चलिए आपका ज्यादा समय गवाई भी न, हम सीधे चलते हैं वीडियो के तरफ, एंड सबसे पहले मैं आपको इस इन्विलप को ओपन करके दिखाता हूँ तो चलो guys, आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ यह Google AdSense का पिन है मेरा, सबसे पहले तो हम इसे ओपन करते हैं यहाँ से, तो मैं इसे यहाँ से ओपन कर लिता हूँ यह देखो, कुछ इस तरह का यहाँ ग्रिप बना हुगाता है रहता है guys, आपको ज्यादा मैनत भी नहीं करनी है, आप जस्ट एक जगस में पार्णा स्टार्ट करोगे और यह ओपन होना शुरू हो जाएगा, आप देख सकते हो, इसमें कहीं से भी कोई मैनत करने की जूरत इसी पिन को हम अपने AdSense account में इंटर करके अपने address को verify करेंगे, तो चलो मैं आपको सीधे लेकर करके चलता हूँ PC के screen पर, friends, यहाँ पर मैं आ चुका हूँ, अपने computer के screen पर, अपने laptop के screen पर, अपने creator studio में आ चुका हूँ, तो चली friends, हम यहाँ से AdSense के साइट को open करते है और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हूँ, कि मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, Google AdSense के dashboard में, और यहाँ पर अगर आपको AdSense ने pin sent कर दिया है, तो कुछ इस तरह का notification देखने के लिए मिल जाएगा, मैं इसे भी आपको zoom करके दिखा देता हूँ, यह देखो, your payments are currently on hold because you have not verified your address एक तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ गया, कि वहाँ पे जब हमने वो पिन को open किया था, तो वहाँ पे भी 4 steps दिया हुआ था, वो 4 steps को follow करके भी, यहाँ जो एक payment का button दिख रहा, इस पे click करके भी, आप अपने address को verify कर सकते है, यहाँ पे आपको option मिल जाएगा, लेकि कि इसको 2-4 अपते का समय लगेगा पहुचने के लिए, verify your address by entering the pin we sent you, and यहाँ पे आप देख सकते हो, verify का button देख रहा है, तो simply हमको इस verify पे यहाँ क्लिक करना है, चलो मैं इसे click कर देता हूँ, तो जैसे मैंने click किया guys, तो यह कुछ option आपके screen पे दिख जाएगा, enter your pin, you will find the six digit pin in the letter we sent you, और वो pin मैं आपको अलड़ी दिखा चुका हूँ, वही pin मैं यहाँ पे अभी enter करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ बता दो guys, यहाँ नीचे देखो, एक बहुत ही important छोटा सा message है, you have three attempts remaining, यानि कि आपको यह जो pin sent किया गया, अगर आपने उसको तीन बार गलत sent कर दिया, तो आपको उसके बाद फिर से pin के लिए apply करना हूँ, तो बहुत ही ध्यान से, बहुत ही शान्ती से, बहुत ही द्मिरान से आपको यह pin यहाँ पे enter करना है, तो चलिए हम यह pin इंटर करते हैं, मैंने आपको यह pin दिखा दिया हूँ था guys, वह यहाँ पे and वही pin मैं यहाँ इंटर करने जा रहा हूँ, वह digits थे 8, 8, 1, 9, 9, 6, यह submit बटन यहाँ पे highlight हो जाता है, तो बस हमको यहाँ पर अगर एक बार आप फिर से check कर लो, कि यह सही आपने pin डाला है कि नहीं, मैं भी एक बार check कर लेता हूँ यार, 8, 8, 1, 8, 1, 9, 6, okay, म मेरे साब से यह सही है, चले अब हम submit पे click करते हैं and यहाँ मैंने submit पे click किया, एक देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे message आ गया, thanks for providing the pin and यहाँ पे एक message आ गया, your billing address has been verified करके एक message वहाँ screen पे आ रहा था, दोस्तों इस तरह से हमने यहाँ पर अपने address को verify कर लिया है, अभी आप इसे refresh किया and अब आप देख सकते हो guys कि वो जो ऊपर का notification था, address verification वाला, वो notification यहाँ से हट चुका है, यहाँ पे हमने अपना address को verify कर लिया, तो laptop के screen से अभी के लिए बस इतना ही guys, तो guys I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो please वीडियो को एक like कर देना and I hope कि जो process मैंने बताया, अला कि यह common process है यार, इसके अलावे कोई दूसरा रास्ता नहीं है, बस मैं यह उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको समझ में आ गई होगी and जो steps मैंने बताए हैं, अगर उन steps को आप भी follow करते हो, तो आप भी बह आ सकते हो, इसके अलावे अगर adsense से related आपका कोई भी query है, कोई भी doubt है, तो आप मुझे नीचे comment box में comment करके बताओ, मैं आपके उस doubt को clear करने के जरूर कोशिश करूँगा, and उसके अलावे भी, अगर आपका doubt ऐसा कुछ है, आप चाओ तो मुझे Instagram, Facebook या Twitter पे कहीं भी बाते कर सकते हो, इन सब की idea आपको video के description में, channel के about section में and video में भी देखने के लिए मिल जाएगी, तो चले दोसको मुझे दीजिए इजाजत, मैं मिलता हूँ आपसे एक और बहुत ही interesting, informative and knowledgeable video में, तब तक के लिए आप अपना खयाल लखिए, stay safe, happy and healthy always, bye bye friends, take care and thank you so much for watching, bye bye.